रेट बटन को दबाईए और सब्सक्राइब कीजिए डोईटेक चैनल को और साथे साथे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो और वेल्कम फ्रेंट्स और आप सभी का एक बार फेसस हो आगते हैं डोईटेक चैनल पर फ्रेंट्स आएक इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा स्टेप बाई स्टेप के किस तरीके सा जो है आप MIUI 10 बीटा अपने शाओमी रेड्मी नोट फाइफ या फिर शाओमी रेड्मी नोट फाइफ प्रो में इस्टॉल कर सकते हैं यहाँ पर महीं उसकर हूँ शाओमी क मिल जाएगा सबसे पहले आपको अपडेटर पर पर akenल आ आपको इस की यूच की जो टॉबल बीटा कोसरें बार्याव और वहां पर देट करना है और वहां करने के बाद जो आपको बनेख मुलेगा और fringe यूच करना है humanities program history से पूरी तरीक से ध्यान में रखना है सबसे पहले बात कि आपको जो डेटा है वो पूरा पूरा तरीक से खेल लेड़ाई तो आपको आपका पॉर्स नेटा है तो वह सब खत्म हो जाएंगा तो इसके लिए पहले से ही बैक अप बना ले न अरफ यहां पर जो है जो गेटिंग information हो ती तो वहाँ पर आपको इंटरेनेट की ज़रूत पड़ेगी तो आप इंटरेनेट से connect रेना चाहे तो वाइफाय क्नेक्शन लेना चाहे आप अपना कोई सब्सक्राइब यहाँ यहाँ पर आपको यह एक्स ट्रेक होगी फार्मवेर और एक्स ट्रेक होने करना है और आपका डिवाइज जो है नॉर्मली बूट होगा जैसा आप नॉर्मली अपने किसी भी शामी के डिवाइस में अपडेट को इस्टॉल करते हैं उसी तरीखे से जो है आपका जो शामी का रेडबी नोट 5 या रेडबी नोट 5 प्रो है वो अपडेट होगा बाइद बताऊंगा जो कि आपको जुरूर फोलो करने हैं अदर्वाइस आपके मुबाइल में कुछ प्रॉब्लम सा सकती है सबसे पहले बात यह कि आपको जो फार्म्वेर डाउलोट करनी है इसलिए मैं आपको कोई भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में नहीं दे रहा हूं विक यहां पर आपको जो है लेटस फार्मवेर के ज़रूबत होगी और आपको जो कुछ इस तरीके का जो है आपको वार्निंग शोगी तो मैं सिर्फ आप से एहरी कमेंड करूँगा आप शामी की वेबसाइट पर जागर करें या फिर बहुत सारी वेबसाइड है जहां पर जो डेटा है चाहिए आपके नॉर्मल पिचर अगरा की बात करते हैं वह सब ही किलियर हो जाएगा आपको माइल पूरी तरीके से फॉर्मिट हो जाएगा तो इस इन स्टेप को फोलो करने से पहले जो है अपना सारे डेटे का वेक अप ले लेना है तो करते हैं अपडेट और अजया को शाूमी के Redmi Note 5 Pro में या किसी भी शामी के DEVICE में MIUI 10 में देखने को मिलते हैं यहां पर हमारे जो Xiaomi Redmi Note 5 Pro है वो अपडेट हो चुका है यहां पर हमारा डिवाइस बूट ऑन भी हो चुका है तो यहां पर जली से जो है मैं इसके सेट अप कंप्लीट कर लेता हूँ और उसके बाद में मिलते हैं और यहां पर जो मुझे सबसे जादा अच्छी जो इसके अंदर चीज लेगी है वो इसका नॉटिफिकेशन पैनल आप देख सकते हैं पूरी तरीके से चेंज कर दिया है शाओमी ने और मुझे यह सैंसंग से भी जादा अच्छा लग रहा है इसका जो नॉटिफिकेशन पै मुझे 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 नॉटिफिकेशन पैनल तो काफी जादा बुरा लगता था और इसका यार कमाल है इसके अलावा जो इसके वोल्यूम का डिजाइन है वो भी शाओमी ने पूरी तरीके सा चेंज कर दिया है और यहां पर काफी मतलब यह मुझे जो हैं 8P की यार दिला रहा है और इसका थोड़ा बहुत इससे मिलता जूलता जो डिजाइन है आप समसिंग की डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं और उसका पर जो है मैं बहुत जली वीडियो बनाने वाल हो हाले कि मैंने काफी ताइम पर ले वीडियो बनाई भी थी बट अब यहां पर आपको कुछ बग्स देखने को मिल जाए बट जादा बड़ी बात नहीं है जादा इने खास मुझे तो बितलग लगा नहीं क्योंकि मैं इसको जो एरांड 18 और सी उस करो और मुझे ज्यादा कुछ खास मतलब इसके अंदर ऐसे बग्स नजर नहीं आए सिवाए देखें यहां पर पोर्ट्रेट मॉट में जो आपका जूम हो जाता बट अब नहीं हो रहा है उसको जो है फिक्स कर देगा और आप यहां पर देख सकते हैं जो है Android 8.1 को पर बेस्ट है यहां पर जो मेर मिया का वरसल मिलता वह है 8.7.26 यही था आज की वीडियो में जैसे यह शाओमी के रेड़ी नोट 5 प्रो के लिए कोई भी नया एफ़ोट अपडेट आता है तो डेफिनिटली में उसको पर जो है अलग से वीडियो बनाऊंगा और हर चीज को जो है एक्स् कि अपने फ्रेंज के साथ में और अगर आप हमारे चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब करें बगर के मचेएगा मैं मिलता अपसी की से अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो वे सो सी और माइन नेक्स वीडियो साइनिंग आउट